फ्रेंड्स, आज 18 नवंबर 2022 और आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे इनकम टैक्स डिक्लेरेशन फॉर्म्स की, जो हम अपने इंस्टीट्यूशंस में, ऑर्गेनाइजेशंस में या कॉलेजेस में सबमिट कर रहे हैं। हमारे पास दो टैक्स रेट रिजीम्स हैं, ओल्ड टैक्स रेट रिजीम और new tax rate regime. New tax rate regime में हमें कोई स्टैंडर्ड डिडक्शंस नहीं मिलती और कोई एचआरए का डिडक्शंस हमें नहीं मिलेगा, इंटरेस्ट ऑन हाउसिंग लोन का डिडक्शंस नहीं मिलेगा और ना ही एटीसी से लेकर एटीयू तक की डिडक्शंस का फायदा होता है। यदि हम ओल्ड टैक्स रेट रिजीम लेते हैं तो उसमें हमें स्टैंडर्ड डिडक्शंस मिलेगी, एचआरए का एग्जेम्पशंस मिलेगा, इंटरेस्ट ऑन हाउसिंग लोन वो भी मिलेगा और एटीसी से लेकर एटीयू तक की जो डिडक्शंस होती हैं, जो हम सेविंग करते हैं, उसका बेनिफिट हमें मिलता है। कोई ऐसा थंब रूल नहीं है कि आपको ओल्ड टैक्स रेट रिजीम में टैक्स कम आएगा या न्यू टैक्स रेट रिजीम में टैक्स कम आएगा। आपको अपनी कैलकुलेशंस कर लेनी चाहिए और यदि आपकी इनकम पांच लाख से लेकर पांच लाख सोलह हजार की रेंज में है तो आपको कोशिश ये करनी चाहिए कि आप जो पांच लाख से ऊपर की एक्स्ट्रा इनकम है उसको आप किसी ऐसे सेक्शन में ले जाएं, डोनेशंस हो सकता है, मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम हो सकता है कि आपकी पांच लाख तक आ जाए। हमें जो एज देखनी होती है वो देखनी होगी एक अप्रैल 2023 को। यदि आप उस डेट पर साठ साल आपने अटेन कर लिया या उससे ज्यादा तो आप कहलाएंगे Senior Citizen और उस टाइम आपको Old Regime के अंदर तीन लाख तक कोई टैक्स नहीं देना। और यदि आप अस्सी साल एज अटेन कर लेते हैं एक अप्रैल 2023 तक या उससे ज्यादा तो आपको एग्जेम्पशन मिलती है ओल्ड टैक्स रेट रिजीम में पांच lakh. Tax rates up to five lakh five percent, five lakh से टेन लाख ट्वेंटी परसेंट और दस लाख से ऊपर थर्टी परसेंट। Surcharge टैक्स पर टैक्स होता है पचास लाख से ऊपर टेन परसेंट, एक करोड़ से ऊपर फिफ्टीन परसेंट, दो करोड़ से ऊपर ट्वेंटी फाइव परसेंट और पांच करोड़ से ऊपर थर्टी सेवन परसेंट। लेकिन ये Surcharge 15% रहेगा यदि आपकी इनकम triple one A, one one two and one one two A की है। टैक्स और Surcharge को जोड़कर जो अमाउंट आएगा उस पर Health Education Cess लगता है। यदि आपकी टैक्सेबल इनकम पांच लाख तक है तो आपको रिबेट मिलती है 87A के अंदर मैक्सिमम 12,500। न्यू टैक्स रेट रिजीम के अंदर किसी तरह का कोई एज का डिस्क्रिमिनेशन नहीं है।
सबके लिए Exemption Limit ढाई लाख रुपया है। Surcharge और Health Education Cess उसी तरीके से लगता है और सेक्शन 87 की रिबेट भी उसी तरीके से है। ये आपके पास ऑप्शंस है कि आप नया टैक्स रेट Regime चूज करें या ना करें। ये आप अपने एम्प्लॉयर को बता सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स देने होंगे यदि आप Old Tax Rate Regime को ऑप्ट करते हैं। नए टैक्स रेट Regime में ढाई लाख से पांच लाख 5% स्लैब रेट है, पांच लाख से साढ़े सात लाख 10%, साढ़े सात लाख से दस लाख 15%, दस लाख से साढ़े बारह लाख 20% और साढ़े बारह लाख से 15%, पंद्रह लाख 25। जबकि Old Tax Rate Regime में शुरू हो जाता है 30% दस लाख के बाद। लेकिन इसमें आपको हाउसिंग लोन का डिडक्शन नहीं मिलता, स्टैंड डिडक्शन नहीं मिलती जो पचास हजार की है, और एटी सी से लेकर एटी यू तक कोई डिडक्शन आपको नहीं मिलती except employer contribution to new pension scheme जो कि आता है सेक्शन एटी सी से डी विद इन ब्रैकेट टू के अंदर। Deductions not allowed under new tax rate regime, stand deductions, interest loan, HRA का चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस जो सौ रुपए पर मंथ पर चाइल्ड होता है मैक्सिमम टू चिल्ड्रन का, वो भी इसमें नहीं मिलता। मेडिक्लेम नहीं मिलेगा आपको, डोनेशंस का नहीं मिलेगा आपको, एटी टीटीए एटी टीटीबी भी नहीं मिलता। Old Tax Rate Regime के अंदर यदि आपकी इनकम तीन लाख है और आप नॉन Senior Citizen हैं तो टैक्स बनता है ढाई लाख से पांच लाख रुपए पर 5%, ढाई हजार रुपए। एटी सेवन ए की रिबेट के कारण वो अमाउंट जीरो हो जाता है, आपकी टैक्स लायबिलिटी बनती है जीरो। और यदि इनकम आपकी चार लाख है तो टैक्स बनेगा seven thousand five hundred. Eighty seven A की रिबेट की वजह से टैक्स लायबिलिटी आपकी जीरो बन जाती है। पांच लाख पर टैक्स बनता है ढाई लाख से पांच लाख ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ये पूरा का पूरा जीरो हो जाता है एटी सेवन ए की रिबेट से। लेकिन जैसे ही आपकी इनकम बढ़ती है पांच लाख से ऊपर तो आपको रिबेट खत्म हो जाती है। जी हां, आपको रिबेट फिर नहीं मिलेगी। पांच लाख सौ रुपया पर टैक्स बना ट्वेल्व थाउजेंड फाइव ट्वेंटी और आपका रिबेट खत्म हो गया। आपकी टैक्स लायबिलिटी बन गई थर्टीन थाउजेंड ट्वेंटी वन। सौ रुपये आपकी इनकम बढ़ती है और टैक्स बन जाता है थर्टीन थाउजेंड ट्वेंटी वन। यदि आप ये सौ रुपया प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में या कोई ऐसा सेक्शन जो आपने अभी तक अवेल नहीं किया उसमें कर देते हैं कि पांच लाख और पांच लाख तक जीरो, आपकी इनकम पांच लाख पंद्रह हजार, टैक्स बना उस पर ढाई लाख से पांच लाख साढ़े बारह हजार और पांच लाख से पंद्रह हजार, बीस परसेंट तीन हजार, साढ़े पंद्रह हजार आपको रिबेट नहीं मिली और four percent Health Education Cess के साथ आपका हो गया टैक्स लायबिलिटी 16,120। आपकी इनकम बढ़ती है पंद्रह हजार से पांच लाख के कंपैरिजन में, लेकिन आपको टैक्स देना पड़ रहा है 16,120। यहां पर किसी तरह का कोई Marginal Relief आपको नहीं मिलता। आपकी इनकम पांच लाख सोलह हजार चार सौ बीस और रिबेट ना मिलने के कारण, तो यदि आपकी इनकम इस रेंज तक है तो जो एक्स्ट्रा अमाउंट है पांच लाख से ऊपर उसको आप जीरो कर लेते हैं तो आपको ये फायदे का सौदा। यदि आप नया टैक्स रेट रिजीम चूज करते हैं तो उसमें भी पांच लाख तक कोई आपकी नहीं बनती because of rebate of section 87A। लेकिन यदि पांच लाख से उसमें इनकम बढ़ गई तो उसको आप कम नहीं कर पाएंगे, रीजन कि उसमें सेक्शन 80C से लेकर 80U तक का कोई आपको बेनिफिट नहीं मिलता। इसलिए यदि आपकी income old tax rate regime के हिसाब से पांच लाख और पांच लाख सोलह हजार चार सौ बीस के बीच में है तो आप उसको टैक्स लायबिलिटी को जीरो कर सकते हैं डोनेशंस देकर, मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम में अमाउंट पे करके, या बाकी दूसरे आपके पास ऑप्शंस हो सकते हैं। आपकी Tax Planning, टैक्स की सेविंग्स जो भी करना है, यदि आप एम्प्लॉयर जब आपसे डिक्लेरेशन फॉर्म मांग रहा है तब तक नहीं कर पाते तो आप 31 मार्च 23 तक आपको कर लेना है। Thank you very much for watching this video.